बहुत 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 आप सबका स्वागत है इस जूम सेशन में जहां पर हम एक और नया प्रोड़क्ट लाँच करने जा रहे हैं मेरे ख्याल से DXN ने अब एक जड़ी लगा दी है नये प्रोड़क्ट की अभी पिछली बार हमने तीन न्यूटरसुटिकल्स लाँच करे थे और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं जीवन में मिठास गोलने के लिए कोई प्रोड़क्ट तो दोस्तों क्यों ना कुछ मीठा हो जाए तयार हैं तो आगे बढ़ते हैं आप सबका स्वागत करता हूं मैं एक बढ़ फिर से DXN the real company के अंदर तो कहा जाता है कि जैसा अन वैसा मन जी हाँ जै हम जैसा खाते हैं हम वैसा ही सोचते भी है और अगर हम पॉस्टिक खाएंगे तो हमारी शरीर हल्दी रहेगा और अगर शरीर हल्दी रहेगा तो हमारा माइंड एक्टिव रहेगा और हमारी सोच भी बहतर होगी So as they say you are what you eat So eat healthy तो इसलिए हमेशा पॉस्टिक खाने की बात करें और जब हम पॉस्टिक या नुट्रिशन की बात करते हैं तो मेरे ख्याल से DXN से बहतर नुट्रिशन और पॉस्टिक ता को कोई नहीं जानता तो इसी सीरीज के अंदर जैसे मैंने बोला कुछ मीठा हो जाए आपके आगे चलते हैं So अगर हम मीठे की बात करते हैं एक शब्द होता है अंग्रेजी में जिसको बोलते हैं गिल्टी प्लेजर तो आपको पता है कि खाने के अगर हम बात करें तो गिल्टी प्लेजर क्या होता है guilty pleasure होता है एक ऐसी चीज़ जो हम खाना चाहते हैं उसे avoid भी करना चाहते हैं लेकिन फिर खाने पर एक ऐसी चीज़ जो हमें लगता है कि उतनी बहतर नहीं है हमारे लिए लेकिन हमें बहुत पसंद है और हम और हम उसके तरफ आगे बढ़ते हैं अपने आपको रोक नहीं पात होते हैं और उस pleasure को enjoy करते हैं उसको बोलते हैं guilty pleasure यानि के something which everyone wants to have it, loves to have it, wants to avoid it, लेकिन साथ ती साथ end up होता है खाने में, guilty के साथ, तो क्या चीज़ है वो यह एक ऐसी चीज़ है जो हम regularly daily basis पर खाते हैं कभी हम यह directly खाते हैं, कभी हम hidden forms में इसको लेते हैं जैसे कि juices के अंदर, especially market bought juices जो बजार से हम juices करेते हैं, drinks, sweets, chocolates इनके अंदर, अगर मैं sweets की बात करूँ, तो आपको पता है दोस्तों कि sweets जो होती है, उसके अंदर कितनी जादा मिठा होता है और वो भी वो अला मीठा जो हमें guilty pleasure देता है, यह हम बात कर रहे हैं, इस culprit की जिसका नाम है white sugar, जो हम रोज लेते हैं, अलग-अलग forms के अंदर लेते हैं, और जब हम ज़्यादा white sugar लेते हैं, तो यह एक हमारे लिए harmful चीज है, हम फुल क्यों हैं? प्योंकि sugar से diabetes होने के chances बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, मोटापा यानि कि obesity होने के chances बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, और यह दो चीज अगर आपके साथ हैं, तो आप faster age करते हों, आपकी उम्र थोड़ी जल्दी बढ़ना शुरू हो जाती है, यानि कि आपकी जो chronological age है वो तो उतनी ही रहती है, लेकिन आप थोड़े से दिखने में ज़्यादा age लगने लग जाते हैं, आपका immune system जो है, इसे जो यह एक week करती है, और बचपन से हमें सिखाया गया है कि टॉफी मत खाओ, चॉकलिट मत खाओ, मीठा मत खाओ, दात जो ह हैं, आपके खराब हो सकते हैं, तो टूथ डिके जो है, वो भी शुरू हो जाता है, और अगर आप diabetic है, अगर आप obesity है, तो कहते हैं, it's a sure short recipe of heart disease, तो आपको इस इन चीज़ों को avoid करना है, जो की एक अच्छा विकल्प हो, इस सफेद refined sugar के अलावा, क्या ले सकते हैं, इसको हम replace कर सकते हैं, alternative natural sweeteners के साथ, जी ऐसी चीज़ें, जो की बिलकुल natural हैं, और जो हमें मिठास देती हैं, जैसे के honey ननी के शहर, या फिर raw jaggery, इस किसम के चीज़ें, और अगर हम jaggery की बात करते हैं, तो jaggery जो है, ये best alternative माना गया है, क्यों? क्योंकि ये आसानी से मिलता है, और economically viable है, अगर हम और natural sweetness की बात करते हैं, वो शायद खोड़े से महंगे होते हैं, लेकिन अगर हम jaggery की बात करते है हैं, तो ये economically viable है, ये असानी से इस्तमाल होता है, यानि कि इसका इस्तमाल आपने बिल्कु वैसे ही करना है, जैसे कि आप regular sugar का इस्तमाल कर सकते हैं, और ये बहुत, इसके जो, इनो टाइद a lot of goodness and without any harmful effect of refining process, चीनी जो होती है, एक refining process से गुजरती है, वो जो refining process क्या होता है, उसके अंदर, उसको जब refine करा जाता है, तो उसके अंदर से molasses निकाला जाता है, जिसके लिए उसको chemically treat किया जाता है, और अगर हम कोई chemically treated चीज़ ले रही हैं, और उसको refine करा जाए, वो देखने में तो अच्छी लगती है, लेकिन हमारे शरीर के लिए उतनी ही ज़् करते हैं दोस्तों, तो यह हम direct या indirect form में जब भी इसको लेते हैं, तो यह हमारे लिए किसी भी तरह से अच्छी नहीए, किसी भी तरह सेच्छी नहीए, तो एगर हम बात करते हैं जैगरी की, तो क्या challenges हैं, जैगरी के लिए, कहते हैंना, कि हर पीली दिखने वाली चीज सोन नहीं होती, all that glitters is not cold, right, ऐसे ही जैगरी की बात है, हर भूरी दिखने वाली चीज जो है, वो जैगरी नहीं होती, okay, due to high competition market में, जो इतना ज़्यादा competition है, उसके चलते, बहुत से लोग जो है, नकली जैगरी बेशते हैं, यानि के चीनी को ही, अलग अलग तरह कैसे रंग करके और harmful coloring के साथ market में लेकर आते हैं, बहुत से gullible लोग जो है, नहीं पहचान पाते हैं, और सस्की के चकर में ले सकते हैं, और original जैगरी लेना जो है, ये एक challenge है, specifically शेहरों में, गाओं के अंदर, शायद फिर भी असानी से मिल सकता है, ताजा गोर, ताजी शकर, लेकिन शेह हमने सोचा कि क्यों ना हमें एक guilty free ingredient आपके लिए लेकर के आएं, जिससे कि आप सही मातरा में मिठास भी ले सकें, आपके जिन्दिगे में मिठास गुले, आपके खाने में मिठास गुले, और हम ट्रस्स करते हैं आपके लिए a pure form of jaggery, ऐसा एक ऐसी jaggery जो बिलकुल pure है, जि और इस किसम की jaggery जो होती है, यह बहुत rare मिलती है, normally ऐसी jaggery आपको market में शाहिद कम ही मिले हैं, तो दोस्तों, डिएक्सन लेकर आया है आपके लिए jaggery powder, produced from natural sugar cane juice without any use of chemicals, जी हाँ, बिलकुल natural तरीके से, प्राकृतिक तरीके से, गन्ने के रस्से बनी है, यह जिसमें किसी भी किसम के chemicals का इस्तेमाल नहीं हुआ है, और एक और चीज़, इसकी सबसे बड़ी खासियत, it's a first pressed jaggery, जब हम oil की बात करते हैं, आप लोगों ने सुना होगा, कि first pressed oil होता है, अगर आप olive oil की बात करते हैं, तो हम बोलते हैं, virgin, extra virgin olive oil, यह सब क्या होते हैं, extra virgin olive oil हो गया, या फि इतनी भी first pressed चीज़े होती हैं, उनके अंदर nutrient और स्वाद सबसे ज्यादा होता है, तो हम आपके लिए जैगरी लेकर आए हैं, this is a first pressed jaggery, जो हम use कर रहे हैं, जिसके अंदर 30% से ज्यादा essential nutrients आपके लिए मिलते हैं, तो इतनी ज्यादा सोच के बाद, इतनी ज्यादा समझने के बाद, DXN ने जैगरी को चुना, यह नहीं कि कहीं से भी कुछ भी लिया, we have chosen, a lot of thought has gone behind, बहुत सी सोच इसके पीछे गई है, before coming out, with such a beautiful product, which is a first pressed jaggery, इतना खुदूरत पर आपके लेकर के आए हम लोग, और जितना मिलको समझ में आया है, अभी तक, जिसके जितना, चुकि कि यह अलड़ी स्टॉक के लिए खुल चुका था, तो इसके डिमांट भी जो है, बहुत जादा बढ़ी, अब हम बात करते हैं, कि यह एक अच्छा अल्टरनेटिव क्यों है, सबसे पहली चीज़, कि जैगरी के अंदर, it's the best alternative for white sugar, जैसे हमने पहले बताया, यह digestion के टाइम पर, यह बहुत, slowly breakdown होती है, चीनी जो होती है, immediately हम खाते हैं, वो घुल जाती है, हमारे और immediately हमारे खुन के अंदर घुल जाती है, लेकिन अगर हम बात करें, जैगरी की, तो यह एक जर्क देते हुए घुलती है, okay, so it immediately does not go into your blood, and it breaks down slowly, इसलिए इसको digest करना जो है, असान हो जाता है, यह एक rich vitamin and millions के अंदर होती है, अगर हम बात करते हैं, चीनी की, तो चीनी को कहा जाता है, they are just empty calories, जी हाँ, उसके अंदर सिर्फ calories हैं, empty calories, उसके अंदर किसी किसम के nutrients नहीं है, लेकिन अगर हम जैगरी की बात करते हैं, दोस्तों, तो इसके अंदर आपको बहुत से nutrients मिलेंगे, जैसे कि vitamin B1, vitamin B6, calcium, potassium, iron, इसके अंदर antioxidants होते हैं, जो हमारे शरीर, हमारे cells के लिए बहुत जरूरी है, हमने पहले भी इसके बार में बात करी हैं, कि antioxidants जो होते हैं, three radicals को रोकने में मदद करते हैं, और साथ के जाथ हमारे aging process को slow करते हैं, इसके अंदर proteins भी हैं, और इसके अंदर carbohydrates की हैं, अगर हम चीनी की बात करने हों, तो चीनी में इस किसम की चीज़ें नहीं हैं, या बिलकुल ही negligible मातरा के अंदर होती हैं, आयरुवेदा के अंदर इसका इस्तमाल होता है as diuretic, यानि कि यह हमारे शरीर को detoxify करने में मदद करती हैं, हमारे शरीर से जितना भी toxins होते हैं, उसको निकलने में मदद करती हैं, जैगरी के बारे में कहा गया है, कि अगर हम इसे खाने से पहले थोड़ी सी जैगरी खा लें, तो हमारे जो शरीर के अंदर जो digestive system है, जो digestive juices हैं, उसको यह secret करने में मदद करती हैं, यानि कि हमारे overall digestion जो है, वो इससे एक खाया है, जो कि जैगरी से और हमारे कोकोजी से बना हुआ है, तो यह हमें पता लगता है कि जो जैगरी जो प्रोड़क्ट है, इसको यह बहुत versatile प्रोड़क्ट है, इसको अलग अलग तरीके से हम अपने regular इस्तेमाल के अंदर ले करके आ सकते हैं, किसी भी किसम के आप कि अगर हम चाय की बात करते हैं, अगर आज के जितमे टी पार्डनर्स पर जाते हैं, तो आपको गुड की चाय मिलती है, और गुड की चाय जो है वो regular चाय से तीन गुना ज्यादा महंगी होती है, तो अब आपके पास अपना एक बहुत बेतरीन प्रोड़क्ट आ चुका ह जो कि बिलकुल chemical free है, जिसमें कोई harmful chemicals नहीं है, जो refined नहीं करा गया है, जो natural है, और first pressed jaggery है, और इतना खुब शुरट प्रोड़क्ट, इतना beautiful प्रोड़क्ट, इतना मीठा प्रोड़क्ट जो हम आपके लिए लेकर आएं, तो उसकी जो pricing structure है, वो सब भी बहुत मीठी होने जाएगे, तो दोस्तों जब आप इसको लेंगे, तो इसका जो DP है, वो 185 है, MRP 230 है, और इसमें आपको PVR SP 75 75 बोलते हैं, तो मेरे खाल से आप सब लोगों को इस प्रोड़क्ट को आप बहुत अच्छे से प्रोड़क्ट करना है, पहले खुद इस्तमाल करना है, कहते हैं self-use is the best thing, तो self-use करें, उसके बाद share करना शुरू करें, और इसके basis पर आपको आप इस प्रोड़क्ट से कितनी ग्रहनियों की रसोई के अंदर entry ले सकते हैं, especially all the women distributor, उनके लिए मैं कहूंगा, कि एक ऐसा प्रोड़क्ट है, जो आप कहते हैं कि आप kitchen में जा सकते हैं, और kitchen से, क्याते हैं न, कि अगर एक आदमी का मन जीतना हो, तो पेट से दाना परता है, तो एक ऐसा प्रोड़क्ट है, जो women जो है, two women उनके kitchen में जा सकती है, और जो औरते हैं, ये इससे product बना करके, दिल जीत सकती है, right, so, बहुत अच्छा प्रोड़क्ट है, FMCG category का प्रोड़ है, हमारे branches में, और हमारे stocks के पास, बिलकुल देर नहीं करनी है, आप लोगों ने, जिन लोगों लिया है, वो और लें, और जिन लोगों ने, अब तक इसका order नहीं लगाया, जो wait कर रहे थे, मैं चाहूंगा, कि बिलकुल आगे बढ़ें, जहां पर भी है, orders लगाएं, stocks के पास जाएं, branches में जाएं, और इस product को जल्दी से जल्दी खरीदें, यह एक ऐसा product है, जो हर घर में, हर रसोई के अंदर होना लोगी है, इसके through हम हर घर के अंदर जा सकते हैं, यानि कि हमारा सपना जो बोलते हैं, DXN in every home, DXN घर-घर में, यह product उसे पूरा करने में मदब कर स आउ ताओ, so thank you so much for your time and attention.